ओम श्री गणेशाय नमः। जय भोलेनाथ, जय Shiv Shakti. Welcome back to our channel. कैसे हैं आप सब? आज हम एक weekly reading करने जा रहे हैं फॉर the Virgo sign यानी कि कन्या राशि के लिए, जिसमें हम देखेंगे आने वाला ये जो हफ्ता है आप सब लोगों के लिए क्या चेंजेस लेके आ रहा है। ये जनरल रीडिंग है। अगर आप पहली बार चैनल पे आ रहे हैं, welcome you. Don't forget to like, share and subscribe our channel. और बाकी की डिटेल्स अपॉइंटमेंट के लिए स्क्रीन पर आ रही हैं, आप चेकआउट कर सकते हैं। डेली tarot reading के लिए आप हमें इंस्टाग्राम पे फॉलो कर सकते हैं। पेज का लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में दिया हुआ है। And for all other readings and updates you can follow us on Facebook as well. जी हाँ, उसका भी लिंक नीचे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में है। And yes, one more announcement, हम लाइव आने जा रहे हैं ऑन फेसबुक और जो टाइमिंग्स है वो मैं आपको बता दूंगी मे बी अराउंड सैटरडे, और कम्युनिटी कम्युनिटी पोस्ट पे हम वो डाल देंगे टाइमिंग्स और आप वहाँ चेकआउट कर सकते हैं। और यस, uh, अपनी लाइव क्वेरीज आप पूछ सकते हैं and we'll do reading for all the signs. So let's begin the reading on a very positive note और देखते हैं virgo के लिए। uh, पहले आपकी लव लाइफ की बात कर लेते हैं। Okay, so let's find out love life की बात करते हैं। Virgo, I think feelings, emotions, ठीक है, पास्ट, पास्ट पीछा नहीं छोड़ रहा है, that kind of a thing. आप कहेंगे कि पास्ट जा चुका है, बट फिर आप बहुत ज़्यादा ओवर थिंक कर रहे हैं किसी चीज़ के बारे में, वो चीज़ दिख रही है। लाइक मे बी पास्ट के बारे में या जो भी चल रहा है ऑन ऑफ चल रहा है, ठीक है, और आप बहुत ज़्यादा परेशान हैं, या हो सकता है कि आपको ऐसे लगता है कि ओ my God ये क्या कर दिया, that kind of energy, ठीक है, या कुछ चीज़ है जो आपको बार बार स्ट्रेस दे रही है कि ये कैसे हुआ, क्यों हुआ, ये सब क्यों हुआ, वो वाली एनर्जी हमें वो virgo के लिए दिखाई दे रही है। मे बी कोई है पार्टनर जिनके लिए आप बहुत ज़्यादा लॉयल हैं, बट um, चीज़ें काम नहीं कर रही हैं। ऑन द अदर हैंड आपके जो पार्टनर हैं, I think somebody is like you know communication, किसी ने like somebody is drawing back. हो सकता है कि ये पर्सन कम्युनिकेशन ब्लॉक कर रहे हैं, या हो सकता है कि रिस्ट्रिक्ट uh, कर रहे हैं, you know not communicating, और वो चीज़ दिखाई दे रही है। Like yes, resisting a communication, वो वाली एनर्जी हमें दिखाई दे रही है इस पर्सन की तरफ से। Like they want to talk to you but they are not talking to you. और इन फैक्ट उन्होंने बिल्कुल ही अपने आप को आउट कर लिया है या अपने काम में फोकस कर रहे हैं, वो ये एनर्जी हो सकती है, ठीक है। आपके स्पाउस हैं या कोई भी है, पार्टनर है, इनका nextmove क्या है? It's about struggling और थर्ड पार्टी इश्यूज दिखाई दे रहे हैं, कोई न्यू पर्सन है बीच में, हो सकता है ये सिचुएशन है, ठीक है, और आप लोगों के बीच में एक लूप चल रहा है, वो ऑन ऑफ वाला, ठीक है, एक वो लूप है कि yes this is you know like on off on off, जहाँ से शुरू होती है सिचुएशन वहीं आ जाती है जहाँ, तो that kind of a thing is going on in Virgo's life, you know, love life specially. चलिए और देख लेते हैं what else is coming in your love life, let's find out.
Okay, तो हमारे पास यहाँ पे है past life relationship. Okay, so आप हो सकता है कि आप इस पर्सन को पहले से जानते हैं, ठीक है, and now I think it's about कि आप लोगों के बीच में वो केमिस्ट्री नहीं है, लाइक uh, एक वक्त पे जो हुआ करती थी बट अब वो बात नहीं है, वो चीज़ बन नहीं पा रही है, ठीक है। So and new love, yes of course, कहीं और आई थिंक इट्स अबाउट कि फीलिंग और लाइक ड्रॉ हो रहे हैं, ये आपके पार्टनर की भी एनर्जी हो सकती है, ज़रूरी नहीं है कि ये आप ही की एनर्जी है, ठीक है। तो ये चीज़ दिख रही है। अब बात करें सिंगल uh, लोगों की, तो I think for singles new love is coming. I am getting like a new love is coming in your life और रोमांटिक फीलिंग्स दोबारा से लाइक डेवलप हो रही हैं, और या हो सकता है कि आप कनेक्टेड फील करें, ठीक है, healing family issues, getting to know each other, तो ये सिंगल uh, लोगों के लिए दिखाई दे रहा है। And for those who are married then I think बीच में प्रॉब्लम है, आप लोग इन्वॉल्व uh, नहीं हैं आपस में, या वो रोमांटिक फीलिंग्स नहीं है, तो शायद अलग अलग हो रहे हैं, तो वो वाली एनर्जी भी दिखाई दे रही है, ठीक है। तो आई थिंक आपको एक साथ टाइम स्पेंड करने की ज़रूरत है, या फैमिली इश्यूज़ को सॉल्व करने की ज़रूरत है। वो कब होगा? When you will sit and talk, ठीक है, हार्ट टू हार्ट कन्वर्सेशन, ये होना बहुत ज़रूरी है। तो this is we are getting for Virgo. चलिए अब हम बात करेंगे करियर की। करियर वाइज ये जो हफ्ता है कैसा रहेगा वर्गो के लिए। Okay, career wise we'll choose this deck. Okay, तुम्हारे पास यहाँ पे फॉरवर्ड मूवमेंट है of course, and it's about connectivity, और कोई टीम वर्क हो सकता है, passing a level, team work, कुछ भी हो सकता है, किसी प्रोजेक्ट पे आप लोग मिलके काम कर रहे हैं, getting through that next level, ये सारी चीज़ें हमें वर्गो के करियर के लिए दिखाई दे रही हैं। Expansion, growth, moving towards the next level, और हो सकता है कोई टेस्ट पास कर रहे हैं, ऑफिस चेंज हो सकता है, नॉट नेसेसरली बट येस हो सकता है, ठीक है। And maybe it's about that you are struggling to get there, या struggling to get a space, you know like office के लिए कोई स्पेस ढूंढ रहे हैं तो वो प्रॉब्लम आ रही है, उसमें दिक्कत आ रही है। Yes, but you will be successful, I think at the end you will be successful in that. तो देख लेते हैं uh, क्या गाइडेंस है for all the Virgo people, चाहे आपकी लव लाइफ है या करियर। Um, बहुत ज़्यादा एनर्जी दिखाई दे रही है that you are you know like shattered, feeling very low, और या हो, हो सकता है ऐसे लग रहा है you know बहुत ज़्यादा इमोशनल। तो उस एनर्जी में से बाहर निकलने की ज़रूरत है, हैप्पी रहने की ज़रूरत है। और पास्ट, यू नो पास्ट में जो हुआ या जो भी जो भी है उससे like you need to get over that, उसमें से निकल ही नहीं पा रहे हैं, ठीक है। ट्राई करना चाहिए आपको। इनोसेंस है हमारे पास यहाँ पे, सन कार्ड, तो पॉजिटिव रहने की कोशिश कीजिए, हैप्पी, छोटी छोटी लाइफ की छोटी छोटी चीज़ों में कभी कभी क्या होता है, you are looking for something big और बाकी सारी जो छोटी छोटी चीज़ें हैं जो लाइफ में खुशियाँ हैं उनको इग्नोर कर देते हैं। Then we are getting celebrate life as it is coming, ठीक है। सेलिब्रेट करना बहुत ज़रूरी है, पास्ट में से निकलना बहुत ज़्यादा ज़रूरी है। उसी में आप you know like फंस के रह जाएंगे तो कुछ नहीं होगा। क्रिएटिविटी, एक्सप्लोर। जब आप पास्ट में स्टक हो जाते हैं तो आप आगे के दरवाजे बंद कर देते हैं, because still you are looking the to the closed door जो बंद हो चुके हैं, या पुराने तरीके, नए तरीके अपनाइए। क्रिएटिविटी, अपनी क्रिएटिविटी को एक्सप्लोर कीजिए, अपने आप पे सेल्फ वर्क कीजिए, अपनी एम्प्रेस एनर्जी में आइए, फिर सब कुछ अच्छा होगा, पॉजिटिव होगा। तो ये थी आपकी रीडिंग VIRGO, I hope आपको पसंद आई हो और हमें कमेंट करके बताइए कैसी लगी। मिलती हूँ next time with another reading. Till then take care, अपना ख्याल रखिए।